ये गाइस वेलकम तू मैं यूटूब चैनल राउन डॉबिन इन्फोसिस की तब से मास हीरिंग रॉट्मेंट ड्राइब आ रहे है 2019, 2020, 2021 and 2022 बैच स्ट्वेंट के लिए इस वीडियो में तकेंगे क्या एक्जाम बैटरने स्लेक्शन प्रोसेस क्या होगा इसकी 16th of January है तो उससे पहले आप लोगों को अप्लाई कर देना है हाडली आपके पास 9 to 10 days का टाइम है और चैनल क्रिशन वीडियो भी आप जरूर चेक करें बहुत सारे off-campus अप्लाई लिंक अभी भी अक्टिव है 2019, 2020, 2021 and 2022 batch pass out student यहाँ पे लिजवाल हो MCA, MSC student भी लिजवाल है और उसकी ब्रांच आप यहाँ पे चेक कर सकते हो और उसके बाद operation executive में BCA student लिजवाल है, BSC student लिजवाल है एक और operation executive diploma student के लिए diploma student में CS, EC, EE and IT student लिजवाल है 2019 से लिए 22 batch student कोई भी active backlog नहीं होना चाहिए 22 batch student का and I hope rest batch का clear हो चुका होगा system engineer की जवाल है उसमें आपकी package 3.6 LPA की मिलेगी and operation executive की राल में 2.22 LPA की package आपको मिलेगी exam pattern देखेंगे किया आप किस section में कितने questions पूछे जाते है आपको apply link तीनों मिल जाएगा so first system engineer all की apply link आपको description box में मिल जाएगी यहाँ पर infosys SC Jan यहाँ पर लिखा हुआ है so infosys अभी November में hiring की थी December में hiring की थी January में hiring की थी अब month wise infosys hiring करना है start कर दिये तो आप सबसे बड़ा questions mark यह आता है कि जो student last 6 months में exam दिये है वो यहाँ पर eligible है या नहीं वो apply कर सकते है या नहीं तो guys आप लोग apply कर सकते हो जब आप form यह fill करते हो तो form में आगे आप से पूछता भी है कि आप last exam कब दिये थे okay so वो date आपको mention करना होता है but guys last 6 months student eligible नहीं होते है यह सच है यहाँ पर उन्होंने बोल भी रखा है but student को exam link आ जाते है assessment link आ जाते है तो आप एक बाद ज़रू apply कर देना and मैं यह भी बोलूँगा कि जो student का भी DSE और SP का exam नहीं हुआ है तो आप लोग वो अपना प्लान कर सकते हो कि system engineer की exam देना या फिर DSE और SP की exam देना अगर आप DSE SP के like level की coding आपको नहीं आती है तो आप SC software engineer की exam system engineer role की exam देके आप इसमें placed हो सकते हो तो यह आप लोग ऐसा कर सकते हो तो यह system engineer की link आपको discussion box होल है so in detail यहां पर देख लेते exam pattern उससे पहले मैं आप लोग को बता दो कि 16th of January ही इसकी last date है इससे पहले आप लोग को apply करना है और अपने सारे friends के साथ share कर दो and yeah so कुछ student का December में वो apply नहीं किये थे because of six month criteria तो मेभी उस student का अभी उनका complete हो गया होगा six month criteria जैनवरी में क्यूंकि मेज जून student बहुत सारे student साथ नहीं apply कि रहेंगे November में मेज जून में जो hiring होई थी या September में भी hiring होई थी September वाला का तो अभी complete नहीं हो होता है section wise cut up है guys section wise आपको take care करना पड़ेगा यहां पर पजल एंड pseudo code यह दोनों के questions आपको description box में मिल जाएगी एक वीडियो की link वहां पर मैंने pseudo code में questions पूछे जाते हैं पजल किस step के आते हैं वह मैं already discuss कर चुका हूं तो वह वीडियो आप आप देखोगे तो आपका clear हो जाएगा क्योंकि यह पांच सेक्शन इस में सबसे important section pseudo code और puzzle क्या ही है क्योंकि यह दुनों section hard होता है और इसका cut up भी 45-50% ही मन ली रहता है और यह तीनों section का जो cut up है वह 55-60% रहता है ओके तो यह questions easy to moderate level में बोलूँगा and आपको section wise cut up clear करना है 60% आप section wise score करने की try करना okay I hope guys आपके सारे doubt clear हो गएंगे जिनका भी Infosys में interview अभी होने वाला है next week में okay so Infosys interview questions भी आपको description box में मिल जाएगा आप वो भी एक बार जरूर चेक करना and recent video जरूर चेक करना अच्छी off-campus hiring है आप जरूर एक बार वो देखें अगर आपने apply नहीं किया है तो thank you all the best